अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हो वीडियो, तो यार आज की वीडियो में मैं तुम लोग को बताने वाला हूँ किस तरह से हम लोग अपना PUBG account Unban कर सकते हैं। जो PUBG की न्यू अपडेट आई है 1.6, इसमें बहुत सारे फाइल यूजर ऐसे थे जिनका account बैन कर दिया गया था। अगर आप भी उनमें से एक हो तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। हम लोग एक ट्रिक को अप्लाई करने वाले हैं जिसकी वजह से आपका account जो है वो Unban हो जाएगा। सो सबसे पहले मैं तुम लोग को यहाँ पर लॉगिन करके दिखा देता हूँ कि ये मेरा account जो है ये बैन हो चुका था बहुत देर पहले। यहाँ पे आप देख सकते हो एंड ये दस साल का बैन लगा इस पर। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। डिटेल में जाऊंगा मैं एंड हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, बट ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। सो वीडियो को स्किप मत कर। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है, उसके बाद आपने डिटेल पे जाना है। डिटेल पे जाने के बाद यहाँ पर आपको डेट वगैरह मिल जाएगी कि आपका PUBG account एग्जैक्टली कब बैन हुआ था, किस दिन हुआ था, किस टाइम पे हुआ था। तो आपने सिंपली इसका भी स्क्रीनशॉट ज़रूर लेना है। ये लेने के बाद आपने सिंपली बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद अगेन से यहाँ पर आता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पर क्लेम फाइल जो है इसके बटन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ने वाली है एक कॉन्टैक्ट अस बटन की, ठीक है। आप सबको पता है, सब यूट्यूबर यही बता रहे हैं कॉन्टैक्ट अस का बटन कैसे लेके आना है, आपको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है। लेकिन जो ट्रिक आप अप्लाई करेंगे वो थोड़ा सा आगे चल के, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर आपने क्लिक करते जाना है जब तक कि आपको कॉन्टैक्ट अस का बटन नहीं दे देते। तो मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे क्लिक करता जाता हूँ, ठीक है। एंड ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप पाँच से छः दफ़ा करोगे तो यहाँ पर आपको ये कॉन्टैक्ट अस का बटन दे देगा। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कॉन्टैक्ट अस का बटन हमारे पास आ चुका है। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमें टाइम पूछा गया है एंड इस पर क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर हम डेट को सेट कर सकते हैं कि हमारा जो PUBG account है वो कब बैन हुआ है। हमारा account अगस्त में बैन हुआ है, तो सिंपली मैं यहाँ पर अगस्त में आ जाता हूँ 2020 के। ओके, एंड हमारी जो डेट थी वो थी 26, तो ये डेट है, ठीक है। एंड उसके बाद हमें इसे सेट के बटन पर क्लिक करना है। सो यहाँ पर आती है हमारे पास describe your problem here. So यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन लिखनी है अच्छे से वर्ड्स में, यानी कि उसमें ग्रामर की कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैंने एक नीचे आर्टिकल का लिंक दिया है, आपने सिंपली उस आर्टिकल पर जाना है एंड वहां पर डिस्क्रिप्शन लिख के रखी हुई है मैंने, आपने सिंपली वहां से कॉपी करनी है एंड यहाँ पर लाकर उसे पेस्ट कर देना है। क्योंकि मैंने वो ऑलरेडी कॉपी करी हुई है तो मैं यहाँ पर उसे पेस्ट कर देता हूँ। ओके, सो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन जो है वो मैंने पेस्ट कर दिया। उसके बाद अगर मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास स्क्रीनशॉट ऐड करने का एक बटन होगा। हम लोगों ने स्टार्ट में दो स्क्रीनशॉट लिए थे, आपको याद होगा, वो आपने जल्दी से यहाँ पर अपलोड कर देने हैं। अपलोड करने के बाद आपने जस्ट यहाँ पर सबमिट माई केस के बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपकी ये जो रिक्वेस्ट है ये PUBG को सेंड हो जाएगी एंड वो आपके account का रिव्यू करेंगे। बट रिव्यू करने के बाद क्या हमारा PUBG account Unban हो जाएगा या फिर कब होगा, इसके बारे में PUBG हमें कैसे बताएगा? क्योंकि हो सकता है कि हमारा जो PUBG account है लिंक हो Facebook पर, तो PUBG आपको Facebook पर तो कॉन्टैक्ट करेगा नहीं या फिर नंबर पर तो टेक्स्ट करेगा नहीं। सो अभी हमें जो ट्रिक अप्लाई करनी है वो कौन सी करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपने सिंपली इसे सबमिट कर देना है, ठीक है। मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पे ऐड वगैरह नहीं कर रहा हूँ। तो सिंपली यहाँ पर ऐड करने के बाद आपने क्या करना है, आपने कट कर देना है सारा कुछ। अब हमें लिखना पड़ेगा PUBG को एक जीमेल पर ईमेल सेंड करेंगे हम लोग, जिसमें कि हमें PUBG रिस्पॉन्स करेगा। ईमेल लिखने के लिए आपने क्या करना है, आपने सिंपली अपने जीमेल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो कि आपके पास कंपोज का एक बटन दिखाई देगा आपको, आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि फ्रॉम के आगे आपकी ईमेल लिखी आ जाएगी एंड यहाँ पर टू के आगे आपने PUBG की ऑफिशियल ईमेल को ऐड करना है। अब PUBG की ऑफिशियल ईमेल आपको कहाँ पर मिलेगी, वो ईमेल भी आपको नीचे Article Link में मिल जाएगी। आप सिंपली वहां से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। मैंने क्योंकि ऑलरेडी उसे कॉपी कर रखा है तो मैं सिंपली यहाँ पर उसे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद नीचे आ जाता है हमारे पास सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट जो है वो आप कुछ भी लिख सकते हो, जो भी आपको लिखना है, ठीक है। यानी कि Unban account आप लिखते हो यहाँ पर, मैं सिंपली यहाँ पर लिखता हूँ unban PUBG account, ये आप टाइटल बोल सकते हो इसे। उसके बाद आता है नीचे मेन काम कंपोज ईमेल। यहाँ पर आपको ईमेल लिखनी है पूरी की पूरी। तो उस Article में जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है उस पर आपको एक पूरा टेम्पलेट मिलेगा, यानी कि आपको पूरी एक ईमेल लिखी हुई मिलेगी। आपने सिंपली उस ईमेल को कॉपी करना है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी कर रखा है कॉपी, एंड सिंपली मैं इसे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ इस तरह का लिखा आएगा। तो आपने क्या करना है, नीचे सबसे पहले जो आपने चेंजिंग करनी है, जहाँ पर करेक्टर आईडी लिखा हुआ है यहाँ पर आपने अपनी करेक्टर आईडी जो है वो डाल देनी है एंड account नेम जो लिखा हुआ है यहाँ पर अपने account का नेम जो है यहाँ पर ऐड कर देना। ऐड करने के बाद आपने सिंपली यहाँ पर इस बटन पर क्लिक करके ये ईमेल जो है वो PUBG को सेंड कर देना है। तो जैसे ये सेंड कर देंगे, PUBG आपकी ईमेल को और आपके account को रिव्यू कर लेगा 24 आवर्स के अंदर अंदर। एंड आपको कुछ भी जो भी आपके account के साथ बन रहा होगा, अगर आप नो रिक्वायर्ड फाइल यूजर हो तो आपके account के वापस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। बट अगर आपने कोई एपीके मोड यूज़ किया है, यानी कि कुछ ऐसी एप्लीकेशन या फिर PUBG की एप्लीकेशन को रिप्लेस कर दिया किसी और एपीके के साथ, सूरत में आपका account वापस आना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बट अगर आपने ओनली नो रिक्वायर यूज़ किया है, ठीक है, एक छोटा मोटी सी फाइल जो है वो जैसे हम पहले लगाते थे वो यूज़ की है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, उसमें चांसेस हैं कि आपका account जो है वो वापस Unban हो जाएगा। सो ये थी एक छोटी सी वीडियो। बहुत सारे लोग बोलते थे कि भाई कोई लीगल तरीका बताओ जिससे कि हम लोग अपने account को Unban करवा सकते हो। ये रहा था ओरिजिनल मेथड जिससे कि आप अपना account को Unban कर सकते हो। सो I hope कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद है। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर पहले से नहीं किया हुआ तो यार क्या कर रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब।